आप? हाँ, मैं उस दिन तो बड़ी डिंगे हाक रही थी कि काका जी लोटते ही आकर मुझसे मिलेंगे और जब लोटे तो मिलना तो दूर रातो रात बेड़ी के साथ फरार हो गए मुझे तुम लोगों की नियर ठीक नहीं लग रही कहां है मेरे पैसे? हम आपके पैसे लोटा देंगे और सुलक्षर के बाबा कहीं फरार नहीं हुए है वो जल्दी लोटने वाले है हाँ, जी हाँ बहुत दुनिया देखी है मैंने ऐसे बहाने खुब सुने हैं इसलिए सीदे सीदे मेरे पैसे वापस करो मैं अब और इंतिजार नहीं कर सकता मुझे मेरे पैसे अभी के अभी चाहिए वारना ये खर खाली करो ऐसे कैसे आपने तो हमें दस दिन की मौलत दी थी अभी कुछ दिन बाकी है ये हंड्या है आप अपने वादे से मुख कर रहे हैं मैं आपकी फर्याद लेके जाओंगी मुख्या ये के पास मुख्या जी तुम्हारा पक्ष लेंगे एक अपसुणी की मागा भ्रम में जी रही हो तुम कहां राजा भोज और कहां गंगू तेली क्या इरादा है तुम्हारा पैसे दे रही हो या फिर समान फिकों अभी कभी बाहर क्या बात है काका जी आपके रहने की समस्या तो हल हो गई आप फिर भी दुखी लग रहे है और कोई समस्या है क्या समस्या ही समस्या है मेरे जीवन में पताएंगे नहीं तो हल कैसे डूंड़ा जाएगा हमारे काओं की पंचायतने जो समय सिमा दीती वो दिन पर दिन घटती जा रही है मुझे डर है कहीं हमारे गाओं के साथ साथ आई सब्तु शुरूंगी का मंदिर भी ना चूट जाएं और दूसरा सेट रमन लाल के दिये हुए कर्च को लोटाने की मौलत वो असिमा भी नस दीखा रही है समझ भी नहीं आता इतनी जल्दी ये सब कैसे होगा समझ भाग बाओं सम्झे तो राओं सम्झे तो साही बबा ऐसे अचानक उटकर कहां चले गए होंगे सरकार आपके गहे अनुसार मैंने उस काका जी को धरंशाला से निकलवा तो दिया लेकिन उस माधव ने उसको और उसकी उस मन्हूस बेटी को अपने घर में शनन्द दे दिये समय बल्वान संता समय बल्वान उस फाकीर ने कहा था कि अगर गाव में कोई अपशगुन होता है तो उसका जिम्मेदार वो स्वेम होगा अब इन शिर्डी मासियों का भगवान हारेगा और मैं अमलदार को बुरा कर दिखाऊंगा कि क्या होती है कुल करनी सरकार की शक्ती अरियोम प्रणाम साही आओ मुदूर सब कुशलमंगल जी बाबा बाबा आपके अश्यरवाद से कुछ दिनों पहले ही मेरी बेटी की शादी बड़े अच्छे से संपन हुई सब्सक्राइब शादी के बाद बेटी और दामाद पहली बार शिर्डी आया है आपका अश्यरवाद दिल्वाद यहां लाया हुई है रामजी भला करें नरुबा, मैं पानी बनने जा रही हूँ तो कहीं जाना नहीं, घर में ही रहना तब यह ठीक लग रही है अभी, जंगल जाकर शहद ले आतो अभी निकल गया तो ठीक है, वरना आई तो जानी नहीं देखी ये हुँ कर दो कर दो प्रक्रदी ने हमें लगबख हर बिमारी से लड़ने की कोई न कोई ओशेदी दिये पेड़ पोदे और जड़ी बुट्टियों के रूप में बस हमें इन्हें जानने की, पहचानने की और समझने की ज़रूरत है जैसे यह गेंदे की पत्तिया इसकी पत्तियों का रस निचोड़ कर खाव पर लगाने से जख्म जल्दी भर जाता है और तवचा से जुड़े संक्रमन में भी इसकी पत्तिया काफी फाहिदमन सिद्ध होती हैं और आज में तुम लोगों को ऐसे कई सारे पोधि दिखाऊंगे और उनके ओशदियां गुनों से परिचित करवाऊंगे सुनो सुनो क्या हो रहा है वहां के वह क्या है ना हम बच्चे जंगल में नहीं जा सकते ना तो सुलक्षना दीदी अमें यहां लाती है और सिखाती है कि कैसे छोटी मोटी तकलीफों का इलाज पेड़ पौधों से हो सकता है यह काल में एक पत्ता बहुत कड़वा होता है लेकिन इसकी पत्तियों के सेवन करने से पेड से जुड़ी समस्याओं में लाब मिलता है और अगर पीलिया हो जाए तो इसका सेवन किया जाता है और यह अडूसा पत्ता खासी के लिए हुआ है आप यहां क्या कर रहे? बाजी, पानी लेख रहाऊ वो मैं शहद लाने जंगल जा रहा था बच्चो आज के लिए इतना ही, बाकी कल इनकी दब्याद देख रहे हो ना, इनने घर छोड़ने जाना पड़ेगा क्या तुम लोग मेरी मेदद करोगे? नहीं, मैं ठीक हो, मैं चला जाओंगा आप तो कुछ ना ही बोले तो बहतर है, क्या ज़रूरत ही इस हालत में शहद लाने की? चली, मैं आपको घर छोड़ के आती हूँ आओ बच्चो में ही मदद करो आप बैकी आराम कीजिये, चाहद कहां रखा आपने? वाह, टोकन है इतना शहद काफी है, इसमें तो दो दिन काम चल जाएगा आप समझ नहीं रही है, वो काम पढ़ेगा मैं रोज चाहर नाम रिद बनाती है, मुझे पता है कि कितना शहद लगेगा इसलिए कह रही हूँ कि जंगल जाने और वहां भटकर शहर ढूनने की फिलाल कोई अवश्यक्ता नहीं आपको जंगल? नारायन तो जंगल गया था? हाँ काथी, और बीच रास्ते में गिर पड़ी थे वह तो भगवान का शुक्र है कि गाओं के बच्चों के साथ में वहीं थी और उन सबकी मदद से इन्हें वापस ले आई धन्यवाद बेटी, तो किसी देवी के रुप में हमारे जीवन में आकर हमारी मदद कर रही है पहले इससे दवाई दी और आज तो इससे सुरक्षित घर वापस भी ले आई क्या हुआ काका जी? किस सोच में खोई है? साई बाबा, जब भी मैं किसी नव विवाही जोडे को देखता हूँ, तो अपनी सुलक्षणा की शादी की चिनता होने लगती है इस डर से सहम जाता हूँ कि कहीं उसके जीवन का अतीत उसके भविश्य को हमेशा हमेशा के लिए मुर्जान दे आओ मेरे साथ इस पौधे को देखिए कागाजी इसे देखके क्या लगता है आपको? ये तो सुखा हुआ पौधा है बाबा ये कभी नहीं पनपेगा दिवार में उगा हुआ पौधा कैसे फलफूल सकता है इसका सुखना तो तैय है बिल्कुल सुलक्षणा की तरह है तो क्या मेरी सुलक्षणा की जिन्दगी कभी फलफूल नहीं पाएगी साई? मैंने ऐसा तो नहीं कहा अभी आपने कहा कि मेरी सुलक्षणा का जीवन इस सुखे हुए पौधे की तरह है और ये पौधा तो किसी भी हालत में पनपेगा नहीं दिवार में इसकी जड़े कैसे फैलेंगी और जड़े नहीं फैलेंगी तो कोई पौधा कैसे फल भूल सकता है? काका जी इस पौधे का भविश्य सिर्फ इसलिए खराब लग रहा है क्योंकि ये दिवार में उगा है दिवार से इसे पोशक तत्व नहीं मिल सकते इसकी जड़ें फैल नहीं सकती हाँ सै हो जिसके रिदय में गया भरी हो करना मैं जो सर्वो परी हो निर्बन का जो बने सहारा रिदय वही तो हरी का धाम एक बायू से सांस सजेरे एक ही जल से प्यास पुझेरे धिन नाम से एक भजेरे रहिमन है वो ही वो ही राम अब पौधे को उसकी अनुकुल वातावरन में लगा दिया है अब बताओ क्या अब भी यहाँ नहीं पनपेगा अब तो यह पौधा पनपेगा भी और फलेगा फूलेगा भी काकाची कुछ इसी तरह शिरड़ी भी सुलक्षणा के लिए अनुकुल है आज वो वहाँ है जहां उसे होना चाहिए लेकिन जैसे इस पौधे को ठीक होने में वक्त लगेगा वैसे ही सुलक्षणा को भी वक्त लगेगा कुछ लोग यहां इस पौधे को देखेंगे और सूचेंगे कि इसमें पनपने की शक्ती नहीं है ठीक वैसे ही जैसे कुछ लोग सुलक्षणा को उसके अतीत के कारण यहां परेशान कर रहे हैं मगर सच्चाई केवल हम दोनों जानते हैं काकाजी कि ये पौधा बड़ा होकर पेड़ बनेगा और कुछ ऐसा ही सुलक्षणा के साथ भी होगा लेकिन उसकी शादे चिंता मत कीजिए काकाजी भगवान में सुलक्षणा के लिए जिसे बनाया होगा उसे वो सुलक्षणा तक पहुचा ही देगा जाए इसे चानने के लिए कपड़े का इस्तमाल होता है आप अराम से बैठिये मुझे पता है लेकिन आप अकेले अभी थोड़ी दिर पहले आपके शरीर में जान नहीं थी गिर पड़े थे आप अगर आप सादा बेमार होगे तो काकी अकेले क्या क्या करेंगी आप आराम से बैठिये मैं करेंगी स्क्राइब खिर फसक्राइब आराम रिंग अराम अराम घाइब यह आपने सही किया, किसी की जान बचा ले? यह आपने सही किया, किसी की जान बचा ले? अच्छाब चलती हो? आपके उशदी से मैं ठीक हो रहा हूँ, और आपने दो दिन साईवाब तक शहद पहुचा कर, मेरी सेवा को खंडित होने से बचा लिया, मुझे लगता है, कल से मैं खुद शहद लेकर जा पाऊंगा। चलती हूँ काका जी, एकागर चित्त से की गई पूजा, इश्वर तक पहुचती है। और भटकता हुआ मन, मनुष्य को दूर ले जाता है इश्वर से। चमा चाहूंगा साई, लेकिन मैं कल से बहुत चिंती तुम सुलक्षणा की आई को लेकर। पूरा वणी गाउं इस समय हमारे विरुद्ध खड़ा है। और इसी का फाइदा उठाकर सेट रमंडलाल हमारा घर हड़ापना चाहता है। और मैं शुद्धा को इन सबसे जूजने के लिए वहां अकेला छोड़ कर आ गया। पताने उसे वहां क्या-क्या सहना पड़ रहा होगा। जिसे दिल से याद किया जाए, वो दूर कैसे रह सकता है। आहो!